Dear students of 12th class, DSEJ Home Classes, an attempt to connect learner with instructor, a digital, digital initiative by Directorate of School Education Jammu. Home classes में एक बार फिर आपका मुदर्रिस Barket Choudhary आपको खुश आमदीद कहता है। अज़ीज़ बच्चों, हमने आपके ट्वेल्थ क्लास के Persian सब्जेक्ट के हिस्सा दोम यानी बख्श दोम को शुरू किया हुआ है, जिसमें नसर का पोर्शन जो है वो हम पढ़ रहे हैं। और कल गुज़श्ता कल एक हकायत शेख सादी शिराज़ी रहमतुल्लाह अलैह की गुलिस्तान किताब से माख़ूज़ हमने पढ़ी। आज हम दूसरी हकायत आपके शामिल निसाब में जो है उसको पढ़ने जा रहे हैं। अपनी दरसी किताब का सफ़ा नंबर 55 निकालिए, पचपन पेज नंबर। और जिसके पास घर में किताब मौजूद नहीं है, स्क्रीन पे देखिए, ये आ रहा है हकायत अज़ गुलिस्तान। और ये कौन सी हकायत है जो आपके शामिल निसाब में दूसरी हकायत है वो हकायत इस तरह से है। पहले मैं इसका मॉडल रीडिंग आपके लिए करूँगा, इसको पढ़ूँगा, तो उसके बाद इसका तर्जमा और तशरीह करवाई जाएगी। तो देखिए, कबल इसके कि आपको इसके तर्जमा और तशरीह बताया जाए इसका, तो आप क्या करेंगे कि एक नोटबुक और एक पेन अपने पास रखेंगे, जो भी मुश्किल अल्फाज आएंगे वो आप साथ लिखते जाएं। इन हकायात में हमें ऐसा दर्स दिया गया है जिससे ख़ासकर आपके लेवल पे, यानी स्टूडेंट्स के लेवल पे आपको तौर तरीके ज़िंदगी के सिखाए जा रहे हैं। ये आपके निसाब में इसलिए शामिल किए गए कि आपको इसका सर-दस्त फ़ायदा हो, बेनिफिट हो। आइए शुरू करते हैं। पादशाह बगुलामी, पादशाह बागुलाम अजमी दर कश्ती नशिस्त व गुलाम दीगर दरिया न दीदे बूद व मेहनत कश्ती न आज़मूदे गिरिया वज़ारी दर निहाद व लर्ज़ा बर अंदामश उफ्ताद। चंदान के मुलातफ़त करदंद आराम नमी गिरफ्त व ऐश मलक अज़ू मनग़स बूद चाराई न दानिस्तंद। हकीमे दर आं कश्ती बूद। मलक रा गुफ्त अगर फरमान दही मन ऊरा ब तरीके खामश गर्दानम। गुफ्त गायत लुत्फ़ करम बाशद। बफरमूद ता गुलाम रा बदरिया अंदाख्तंद। बारे गोता चंद खुरद मोइश गिरफ्तंद व पेश कश्ती आवर्दंद। बदो दस्त दर सुकान कश्ती आवेख्त चून बरामद बगोशा बगोशा बनशिस्त व करार याफ्त। मलक रा अजब आमद पुरसीद दर इन चे हिकमत बूद। गुफ्त अज़ अव्वल मेहनत गरका शुदन न चशीदे बूद व कदर सलामत कश्ती नमी दानिस्त। हमचनीन कदर आफियत कसे दानद कि बमुसीबत गिरफ्तार आयद। आइए हम इसका अब तर्जमा और तशरीह करते हैं। देखिए, पादशाह यानी एक बादशाह, बादशाह कहते हैं उर्दू में और पादशाह कहते हैं फ़ारसी में। जब ये लग गया छोटी ये है के आगे तो इसका मतलब एक बादशाह। बा गुलाम में एक गुलाम के साथ, बा मैंने साथ, तो एक बादशाह कहाँ का? अजमी। एक अजमी बादशाह एक गुलाम के साथ बैठा हुआ था। कहाँ? दर कश्ती नशिस्त। एक बाद अजमी बादशाह अपने अजमी गुलाम के साथ कश्ती में बैठा था। वह गुलाम दीगर दरिया न दीदे बूद, और उससे पहले गुलाम ने यानी नौकर ने समंदर नहीं देखा था। दरिया फ़ारसी में कहते हैं, फ़ारसी ज़बान का लफ्ज़ है और इसका उर्दू है समंदर। तो उस गुलाम ने जो बादशाह अपने बादशाह के साथ बैठा था, उसने उससे पहले समंदर नहीं देखा था, समंदर का पानी नहीं देखा था या समंदर नहीं देखा था। वह मेहनत कश्ती नहीं आज़मूदे, और कश्ती की सख्ती को भी भी नहीं देखी थी। मेहनत, अब मेहनत यहाँ लगेगा परेशानी और रंज, यानी जब कश्ती समंदर में गोते खाती है तो इंसान जो है जो पहली बार बैठता है तो उसके लिए थोड़ी परेशानी होती है। आ, वो हचकोले खा रही थी तो उसने उसकी सख्ती को इससे पहले बर्दाश्त नहीं किया था। फिर सुन लीजिए, एक बादशाह अजमी गुलाम के साथ कश्ती में बैठा था और गुलाम ने उससे पहले समंदर नहीं देखा था और कश्ती की सख्ती को भी नहीं आजमाया था। गिरिया व ज़ारी दर निहाद व लर्जा बर अंदामश उफ्ताद। तो वो रोने लगा। गिरियाजारी करना, रोना, ये उर्दू ज़ुबान में भी इस्तेमाल होता है। गिरिया व ज़ारी दर निहाद, कौन? वो गुलाम। वो रोने लगा और गिड़गिड़ाने लगा। जितनी उसके साथ नरमी बरती उसे सुकून हासिल न हुआ। वह लर्जा बर अंदामश उफ्ताद, और उसके जिस्म, उसका जिस्म कांपने लगा। लर्जा बर अंदामश उफ्ताद, और उसका जिस्म कांपने लगा। चंदान के मुलातफ़त करदंद, जितनी भी उसके साथ मेहरबानी की गई, जितना भी उसके साथ नरमी से पेश आया गया, आराम नमी गिरफ्त, उसको सुकून हासिल न हुआ।
एक अजमी बादशाह के साथ या एक अजमी बादशाह अपने ग़ुलाम के साथ कश्ती में बैठा था और ग़ुलाम ने उससे पहले समंदर नहीं देखा था और कश्ती की सख्ती को भी नहीं आजमाया था, यानी उसने उससे पहले कश्ती का सफ़र नहीं किया था। गिरिया व ज़ारी दर निहाद, वो रोने लगा, गिड़गिड़ाने लगा, व लर्जा बर अंदामश उफ्ताद, और उसका जिस्म कांपने लगा, उसके जिस्म में कपकपी तारी हो गई, कपकपी शुरू हो गई। चंदान के मुलातफ़त करना, जितने भी मुलातफ़त लुत्फ़ कर, अनायत यानी मेहरबानी, जितनी भी उसके साथ नरमी बरती गई, उस पर मेहरबानी की गई, उसको समझाया गया, आराम नमी गिरफ्त, उसको आराम सुकून हासिल ना हुआ। व ऐश मलक अजू मनखस मनगस बूद, और बादशाह उससे तंग आ गया, यानी बादशाह आराम से बैठा हुआ था, सुकून से बैठा हुआ था बाकी अपने अहबाब के साथ, तो उसकी उस ऐश में खलल आ गई, वो परेशान हो गया। चारा ही न दानिस्तंद, कोई तदबीर भी ना सूझी, यानी अब क्या करते कि वो इतना परेशान कर रहा था वो शख्स, वो ग़ुलाम, तो चारा ही ना दानिस्तंद, कोई भी इलाज नहीं था, कोई भी तरकीब नहीं सूझी। हकीमे, अब इसको हकीमी नहीं पढ़ना, हकीमे दर आ कश्ती बूद, उसी कश्ती में एक दाना शख्स, एक अक्लमंद आदमी भी था। हकीम यहाँ अक्लमंद के माना में आएगा, दाना के मायने में, माना में। इस उसी कश्ती में एक दाना हकीम था या अक्लमंद आदमी था। मलक रा गुफ्त, उसने बादशाह से कहा। मलक भी फ़ारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है और उर्दू इसका बादशाह, बादशाह भी कहते हैं और मलक भी। मलक रा गुफ्त, उसने बादशाह से कहा, उस अक्लमंद आदमी ने, दाना आदमी ने, अगर फरमान दही मन ऊरा ब तरीके खामश कर दाना, अगर आपका हुक्म हो, अगर आप हुक्म दें करें तो मैं इसको किसी तरीके से खामोश कर दूंगा। अगर इजाज़त दें, हुक्म दें यानी इजाज़त दें तो मैं इसको एक तरीके से खामोश कर दूंगा। बतरीके खामोश कर दानम, एक तरीके से या किसी तरीके से इसको खामोश करता करो, कर देता हूँ। गुफ्त, बादशाह ने कहा, गायत लुत्फ़ करम बाशद, आपकी इंतहाई मेहरबानी हुआ, यानी बहुत ही ये मेहरबानी की बात है, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी, इसको खामोश कर दीजिए किसी भी तरीके से हो। बफरमूद ता गुलाम रा बदरिया अंदाख्तंत, उसने हुक्म दिया तो गुलाम को समंदर में फेंक दिया गया। बफरमूद ता गुलाम रा बदरिया अंदाख्तंद। बादशाह के फरमान के मुताबिक जो ही बादशाह ने इजाज़त दी तो उस गुलाम को इस दाना आदमी ने दरिया में यानी समंदर में फेंक दिया, डाल दिया। बारे चंद गोता खुरद मुइश गिरफ्तन व पेश कश्ती आवर्दन। कई बार उसने गोते खाए, उसके बालों को पकड़ा गया और कश्ती के सामने लाया गया। यानी जित काफ़ी बार जब वो दरिया में, समुद्र में पड़ा तो उसको वहाँ गोते खाने पड़े। मुइश गिरफ्तन, बालों से पकड़ा, मोर कहते हैं बाल को, मोइश गिरफ्तन बालों से पकड़ा और पेश कशी कश्ती आवर्दन, वो कश्ती के सामने लाया गया। दो दस्त दर सकान कश्ती आवेख्त, दोनों हाथों से कश्ती के किनारे के साथ लटका रहा। यानी वो कश्ती का जो साइड का पोर्शन है, किनारा उसका, उसके साथ दोनों हाथों हाथों के साथ वो उसको फिर लटकाया गया कि कश्ती चलती रहेगी, ये लटका रहेगा, तब जाके इसका जो झिझक है इसकी ये दूर होगी। चुन बरामद बगोशाए बनशिस्त व करार याफ्त, और जब कश्ती में वारद हुआ, बरामद यानी जब उसको लाया गया अंदर दोबारा कश्ती में, चुन बरामद बगोशाए बनशिस्त, एक कोने में आराम से बैठ गया, व करार याफ्त यानी करार वही हो गया कि वो चैन से सुकून से बैठ गया। बगोशाए बनशिस्त व करार याफ्त, उसको सुकून हासिल हो गया। यानी वो पहले की तरह वो कपकपी उसकी वो झिझक जो थी उसको, कश्ती जब चलती थी तो उसके जिस्म में कपकपी तारी होती थी, वो दूर हो गई और आराम से आके बैठ गया। मलक रा अजब आमद, बादशाह को ये बात ताज्जुब लगी, उसको ताज्जुब हुआ, बादशाह हैरान हो गया। मलक रा अजब आमद यानी बादशाह इस बात से ताज्जुब हुआ, इस काम से तो हैरान हुआ। पुरसीद, यहाँ से मैं पढ़ रहा हूँ, देखिए अपने पेज पे, स्क्रीन पे। पुरसीद पूछा, दरिंचे हिकमत बूद, यानी उस हकीम से, उस दाना शख्स से पूछा, दरिंचे हिकमत बूद, इसमें क्या हिकमत थी, ये कैसे खामोश हुआ, ये क्यों आराम से आके बैठ गया। गुफ्त अज अव्वल मेहनत गरका शुदन न चशीदे बूद, फरमा कहा, उसने कहा यानी हकीम ने कहा, जवाब दिया, उसने पहले गर्क होने की सख्ती न चखी थी। अव्वल अज अव्वल मेहनत गर्क शुदन न चशीदे बूद, उसने इससे पहले गर्क होने की सख्ती न चखी थी, यानी पानी में गोते नहीं खाए थे।
तो न चशीदे बूद व कदर सलामत कश्ती नमी दानिस्त। न चखी थी और कश्ती में सलामती के साथ बैठने की कदर न जानता था। यानी पानी में गोते खाना कितना मुश्किल है बानिस्बत इसके कि आराम से कश्ती में बैठता। तो बात वही है, वह कदर सलामत कश्ती नामी दानिस्त। और सलामती के साथ बैठने की कश्ती में सलामती के साथ बैठने की कदर न जानता था। हम चनीन कदर आफियत, अब इसका कंक्लूजन क्या है इस हकायत का? हम चनीन कदर आफियत कसे दानद दानद के बामुसीबत गिरफ़्तार आयद। इस तरह वही सलामती की कदर जानता है। हम चनीन, इसी तरह कदर आफियत कसे दानद, वही सलामती की, आराम की कदर जानता है कि बामुसीबत गिरफ्तार आए गिरफ्तार आयद, जो किसी मुसीबत में गिरफ़्तार होता है। कहने का ये मतलब मैं एक बार फिर इसका ख़ुलासा आपके सामने बयान कर देता हूँ कि एक अजमी बादशाह अपने ग़ुलाम के साथ कश्ती में बैठा था और उसके ग़ुलाम ने उससे पहले कश्ती का सफ़र या समंदर को नहीं देखा, कश्ती का सफ़र भी नहीं किया था और समंदर को भी नहीं देखा था। जब वो बैठा तो वो कांपने लगा। जब कश्ती जो है चलती है तो पानी में ऊपर नीचे उतार चढ़ाव तो होता ही है, तो वो डर गया ग़ुलाम। जब उसके जिस्म कांपने लगा तो हालांकि बादशाह सलामत और उसके जो दीगर अहबाब थे वो भी परेशान हो गए उससे कि ये शख्स हमें परेशान कर रहा है, तंग कर रहा है। तो उसमें एक दाना शख्स था, उसने सोचा कि अब इसकी झिझक कैसे दूर की जाए कश्ती के सफ़र की, तो उसने उसको पानी में डाल दिया। चंद गोते खाने के बाद उसको बादशाह के हुक्म से उसको डाला, फिर उसको वापस बाहर निकाला और कश्ती में जब आके दोबारा बैठा तो आराम सुकून से बैठ गया। तो बादशाह सलामत ने पूछा इससे में इसकी क्या हिकमत थी कि अब ये खामोश कैसे हुआ? तो उसने कहा कि जवाब दिया उस शख्स ने कि इसने गर्क होने की सख्ती न चखी थी और कश्ती में सलामत सलामती के साथ बैठने की कदर न जानता था। यानी कितना मुश्किल है समंदर में या पानी में तैरना या डुबकी खाना बनिस्बत कश्ती में आराम से बैठना। तो यही बात इसका लुब लबाब या इसका ख़ुलासा यही है, इसका कंक्लूजन यही है कि इसी तरह वही सलामती की कदर जानता है जो किसी मुसीबत में गिरफ़्तार होता है। यानी मुसीबत में गिरफ़्तार होने से सलामती हज़ार दर्जा बेहतर है। तो इसके साथ ही यह हकायत मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छी तरह से समझ आई होगी, इख्तिताम को पहुँची। नेक्स्ट लेसन तक के लिए मैं आपको अल्लाह सोहने के हवाले करता हूँ। फ़ी अमान अल्लाह। Thanks lot.